ओरल हेल्थ हमारी ओवरऑल हेल्थ का एक बेहद महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसीलिए ओरल हेल्थ से जुड़ी गलत धारणाओं पर भरोसा करने से पहले इनकी वास्तविक सच्चाई के बारे में ज़रूर जानना चाहिए। हेलो एवरीवन, मैं doctor Lahna Singh, dental surgeon. आज इस वीडियो में मैं ओरल हेल्थ से जुड़े मिथ्स को क्लियर करूंगी। तो सबसे पहला मिथ है, अधिक टूथपेस्ट होता है अधिक इफेक्टिव। लोगों का मानना होता है कि अधिक टूथपेस्ट लगाने से दांत बेहतर तरीके से साफ होते हैं, जबकि सच्चाई यह नहीं है। दांतों को साफ करने का काम ब्रश करने के सही तरीके पर निर्भर करता है। टूथपेस्ट भले ही ज्यादा या कम ले लो, अगर ब्रश करने का सही तरीका नहीं पता होगा तो दांतों से प्लाक पूरी तरह नहीं हटेगा, दांत पूरी तरह साफ नहीं होंगे। अगर दांतों से प्लाक नहीं हटेगा तो दांतों पर कैलकुलस जमने लगेगा, जिसकी वजह से गम्स डिजीज होंगी, प्लाक जमने की वजह से कैविटीज होंगी। इसीलिए टूथपेस्ट की क्वांटिटी पर ध्यान न दें। मटर के एक दाने के बराबर टूथपेस्ट काफी होता है दांतों को साफ करने के लिए। दूसरा मिथ है, ज्यादा देर तक ब्रश करने से दांत सफेद और हेल्दी होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। दांतों को साफ करने के लिए 2 से 3 मिनट ही ब्रश करना काफी है। अगर 10 से 20 मिनट तक या आधे घंटे तक दांतों को साफ करते रहेंगे तो दांत साफ होने की बजाय दांतों की ऊपरी परत इनेमल, जो दांतों को प्रोटेक्ट करती है, वह ही साफ हो जाएगी, यानी वह घिस जाएगी। दांतों में सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। दांतों को हेल्दी रखने के लिए 2 से 3 मिनट तक सॉफ्ट ब्रिस्टल वाले टूथब्रश से सही तरीके से 2 बार सुबह और रात को सोने से पहले ब्रश करना काफी होता है। इससे दांत हेल्दी बने रहेंगे। तीसरा मिथ है कि सफेद दांत ही हेल्दी होते हैं। तो सफेद दांत दिखने में सुंदर और अच्छे लगते हैं, लेकिन यह सच नहीं है कि सफेद दांत ही हेल्दी होते हैं। दांत का सफेद होना डिपेंड करता है इनेमल लेयर पर।
इनेमल लेयर दांतों की सबसे ऊपरी परत है जो कि सफेद होती है और इसके नीचे डेंटिन लेयर होती है जो कि पीली होती है। अगर दांतों की इनेमल लेयर पतली है तो दांत पीले दिखाई देंगे, पर इसका मतलब यह नहीं है कि दांत हेल्दी नहीं है। अगर दांतों में सेंसिटिविटी नहीं है, कोई भी केरीज या कैविटी नहीं है, कैलकुलस डिपोजिशन नहीं है, तो दांत हेल्दी हैं, भले ही वह पीले हैं। चौथा मिथ है कि दांतों से लंबा कीड़ा निकलता है। हकीकत में दांतों में कोई कीड़ा नहीं होता। दांतों में सड़न माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होती है जो आंखों से नहीं दिखते। माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से दांत सड़ने लगते हैं, कमजोर होने लगते हैं, फिर टूटने लगते हैं, झड़ने लगते हैं, जिनकी वजह से दांतों में गड्ढे होते हैं। इन्हें कैविटीज कहते हैं। दांतों में सड़न को टूथ डिके या केरीज कहते हैं और आम भाषा में ही इसे दांतों में कीड़ा लगना कहते हैं। वास्तव में कोई कीड़ा नहीं होता। कुछ लोग ट्रिक्स अपनाकर, अपने हाथों की सफाई का जादू दिखाकर आम जनता को बेवकूफ बनाकर दांतों से कीड़ा निकाल भी देते हैं, लेकिन यह सच नहीं है। ऐसा कोई कीड़ा नहीं होता। पांचवा मिथ है टॉफी या चॉकलेट खाने से कैविटीज हो जाती हैं। तो टॉफी या चॉकलेट खाने से कैविटी होती है या नहीं, यह मैं बाद में बताऊंगी। पहले ये जान लेते हैं कि कैविटीज होती कैसे हैं। कैविटीज यानी दांतों में गड्ढा, इसे ही दांतों में सड़न, टूथ डिके, केरीज आदि नामों से जाना जाता है और इसे ही आम भाषा में दांतों में कीड़ा लगना कहते हैं। कैविटीज होने के लिए चार चीजें होनी चाहिए। पहला, दांत। दांत नहीं होंगे तो कैविटीज भी नहीं होंगी। तो कैविटीज होने के लिए जो सबसे पहला फैक्टर है वो है दांत। दूसरा है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया अगर नहीं होंगे तो वो कैविटीज नहीं करेंगे, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है कि हमारे मुंह में बैक्टीरिया ना हो। हमारे मुंह में हमेशा ही बैक्टीरिया रहेंगे क्योंकि हमारा मुंह उन बैक्टीरियाज का घर है। तीसरा, सबस्ट्रेट, यानी मुंह में और दांतों के बीच फंसा खाना। यह कुछ भी हो सकता है, दाल, चावल, रोटी, सब्जी, Maggi, pastry, pizza, burger, toffee, chocolate, आपके जूसेस, कुछ भी जो भी खाने की चीजें हैं। चौथा है टाइम।
बैक्टीरिया को कितना टाइम मिल रहा है दांतों में, मुंह में फंसे हुए खाने को खराब करने में, यानी उसे डिके करने में। फंसे हुए खाने को बैक्टीरिया डिकम्पोज करते हैं, एसिड बनाते हैं। यह एसिड दांतों को कमजोर करता है और फिर कैविटीज होती हैं। ये चारों चीजें होंगी, यानी आपका टूथ, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, आपके जो बैक्टीरिया हैं, सबस्ट्रेट और टाइम, तो ही दांतों में कैविटीज होंगी। इनमें से कोई भी एक चीज मिसिंग होगी तो कैविटीज नहीं होंगी। ध्यान से समझिएगा बात को, अगर इन चारों में से कोई भी एक चीज नहीं होगी तो कैविटीज भी नहीं होंगी। दांत और माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी बैक्टीरिया को हटा नहीं सकते क्योंकि ये तो प्रेजेंट ही होंगे। बैक्टीरिया की क्वांटिटी कम कर सकते हैं, यानी इनकी संख्या कम कर सकते हैं, लेकिन खत्म नहीं कर सकते। बाकी बचे दो फैक्टर, मुंह में फंसा खाना और टाइम। इन्हें मैनेज कर लें तो कैविटीज नहीं होंगी। ये कैसे मैनेज करेंगे? तो मुंह और दांतों में खाना फंसने ही न दें। खाना फंसेगा ही नहीं तो बैक्टीरिया डिके ही नहीं कर पाएंगे, यानी उस खाने को सड़ा ही नहीं पाएंगे जिसकी वजह से कैविटी होती है। तो 2 बार ब्रश करें, सुबह और रात को सोने से पहले। हर बार खाना खाने के बाद कुल्ला करें, खूब पानी पिएं। ऐसा करने से मुंह में खाना नहीं फंसेगा और बैक्टीरिया को टाइम भी नहीं मिलेगा टूथ डिके करने का। ये बात तो थी कैविटीज कैसे हुई। कैविटीज होने के लिए सिर्फ टॉफी या चॉकलेट की जरूरत नहीं। कैविटीज किसी भी प्रकार का फूड पार्टिकल फंसने से हो सकती है। टॉफी चॉकलेट दांतों पर लंबे समय तक चिपकी रहती हैं, जिसकी वजह से बैक्टीरिया को ज्यादा टाइम मिल जाता है टूथ डिके करने के लिए। अगर टॉफी चॉकलेट खाने के बाद दांत साफ कर लेंगे, यह दांतों पर चिपकेगी नहीं तो कैविटीज भी नहीं होंगी, चाहे कितनी भी टॉफी चॉकलेट खा लें। समाज में जो गलत धारणाएं फैली हैं उन पर भरोसा ना करें, जागरूक बने, गलत धारणाओं के पीछे की सही सच्चाई को समझें, अंधविश्वास और गलत धारणाओं से बाहर निकलें, मिथ्स को दूर करें, जागरूकता लाएं। गलत धारणाओं के चक्कर में आकर अपने दांतों को नुकसान न पहुंचाएं और अपनी ओरल हेल्थ का सही तरीके से ख्याल रखें। Thank you.